अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को 10th class के उर्दू के दरख्शा के किताब से चैप्टर नंबर 27 पढ़ाने जा रही हूँ, जो कि एक गज़ल है। क्या है? गज़ल। गज़ल किसे कहते हैं, क्या होता है गज़ल, ठीक है। वैसे तो आप लोग नाम सुने होंगे कि गज़ल जो कि शेर व शायरी के अंदाज़ में या फिर कविता के अंदाज़ में लिखी जाती है, लेकिन वाकई में गज़ल किसे कहते हैं आज आप लोग इस वीडियो में जानेंगे। और गज़ल आप लोगों को पढ़ना भी है। और इस चैप्टर के जो लेखक है, यानी कि इस गज़ल के मुसन्निफ़, आप बोल सकते हैं शायर, वो है मुबारक अज़ीम आबादी। और यहाँ पर एक चीज़ आप लोग और ध्यान दीजिए, इसका जो नेक्स्ट चैप्टर है, चैप्टर नंबर 28, वो भी एक गज़ल ही है। इसका अगला चैप्टर, चैप्टर नंबर 28, वो भी एक गज़ल है और उसको भी मुबारक अज़ीम आबादी ने ही लिखा है। यानी कि आप लोगों को 10th class में मुबारक अज़ीम आबादी का दो गज़ल पढ़ना है, ठीक है। पहला gazal चैप्टर नंबर 27 जो कि आज आप लोग पढ़ेंगे, और दूसरा गज़ल जो कि नेक्स्ट चैप्टर है, चैप्टर नंबर 28, ठीक। तो फिलहाल अभी पहले पहला गज़ल पढ़िए मुबारक अज़ीम आबादी की, ठीक है। तो गज़ल के बारे में तो हम लोग जानेंगे ही, हर चीज़ एक्सप्लेन करूँगी मैं आप लोगों को। और ये जो गज़ल है ये ज़्यादा लंबा गज़ल नहीं है, छोटा सा गज़ल है और बहुत जल्द मैं आप लोगों को पूरा गज़ल, इस गज़ल का प्रत्येक लाइन पढ़कर उसका मतलब समझा दूँगी। सबसे पहले आप लोग इस गज़ल के जो लेखक है मुबारक अज़ीम आबादी, उनके बारे में समझिए कि मुबारक अज़ीम आबादी आखिर कहाँ पैदा हुए, वो कहाँ तक पढ़ाई किए थे, उनके बारे में कुछ डिटेल्स जान लीजिए, क्योंकि आप लोग जानते हैं एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछ देता है और इसीलिए इनके बारे में जानना ज़रूरी भी है। तो समझिए, मुबारक अज़ीम आबादी की पैदाइश की बात कर लें तो इनकी पैदाइश हुई थी 21 अप्रैल 1869 ईस्वी को ताजपुर ज़िला दरभंगा में। 21 अप्रैल 1869 ईस्वी को ताजपुर ज़िला दरभंगा में, और वो भी नहीं तो किस दिन, तो जुम्मा के दिन। जुम्मा के दिन समझते हैं, फ्राइडे, शुक्रवार को कहते हैं जुम्मा। तो जुम्मा के दिन इनकी पैदाइश हुई थी, और वो भी नहीं तो किस समय, तो जो 4 बजे का अजान होता है असर का, उस वक्त हुआ था इनकी, मतलब इनकी पैदाइश हुई थी। चलिए आगे बढ़िए। मुबारक अज़ीम आबादी की तालीम की बात कर ले, शिक्षा, तो ये मैट्रिक तक पढ़ाई किए थे, मैट्रिक तक इन्होंने शिक्षा हासिल की थी। और शहरी मजमुए, अब एक चीज़ यहाँ पर बता दूँ, मुबारक अज़ीम के वालिद यानी कि उनके पिताजी का नाम था फ़िदा हुसैन वामक। क्या नाम था? फ़िदा हुसैन। तो वो भी एक शायर ही थे। इनके जो पिताजी थे फ़िदा हुसैन, वो भी एक शायर थे और उनका पकड़ बड़े बड़े शायरों से था, और यही वजह है कि मुबारक अज़ीम आबादी को शायरी विरासत में मिली थी, ठीक है। और ये भी बचपन से ही शेर व शायरी करना शुरू कर दिए, ठीक। तो ये चीज़ आप लोग याद रखिएगा। तो मुबारक अज़ीम आबादी के शहरी मजमुए, इनकी शेर व शायरी की किताब का नाम आप लोगों के बुक में दिया गया है, जिसका नाम है जलवे दाग। ये बहुत ज़्यादा फेमस हुआ था, ये शायरी का किताब है जलवे दाग।
जो कि 1951 ईस्वी में प्रकाशित हुआ। ठीक है, और फ़ारसी की भी दो किताबें लिखे थे मुबारक अज़ीम आबादी, एक है मिज़ानुल तब और दूसरा है तबुल कबीर। ये जो है ना दोनों फ़ारसी की किताब है। और आगे बढ़िए, 1954 ईस्वी में हुकूमत हिंद ने उनकी अदबी कारगुजारियों का एतराफ़ करते हुए 100 रुपये माहवार वजीफ़ा मुकर्रर किए। इसका मतलब क्या है? 1954 ईस्वी में हुकूमत हिंद यानी कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, भारत सरकार ने उनकी अदबी कारगुजारियों का एतराफ़ करते हुए, यानी कि मुबारक अज़ीम आबादी जो है ना वो टीचिंग सर्विस इनका ज़्यादा था, ये अदब को बढ़ाने में एक मेन रोल निभा रहे थे, तो इनकी अदबी कारगुजारियों का एतराफ़ करते हुए, शाबाशी देते हुए 100 रुपये माहवार वजीफ़ा मुकर्रर किए। यानी कि भारत सरकार ने मुबारक अज़ीम आबादी की मंथली जो है वो 100 रुपये कर दी। लेकिन 1954 ईस्वी में 100 रुपया लोगों के लिए बहुत ज़्यादा था, ठीक है। तो उस वक्त जो है ना मुबारक अज़ीम आबादी की जो मंथली इनकम था वो भारत सरकार ने बढ़ाकर 100 रुपये कर दिया। अब इनको 100 रुपया मंथली मिलने लगा। ठीक, आगे बढ़िए, ये जो है ना उर्दू और फ़ारसी दोनों लैंग्वेज में शेर व शायरी किए थे। और उर्दू शायरी में इनके उस्ताद यानी कि टीचर का नाम पता है क्या था? मुबारक अज़ीम आबादी के उर्दू शेर व शायरी के टीचर शिक्षक का नाम था दाग दहलवी। और दाग दहलवी जो है ना ये टीचर बने थे 1892 ईस्वी को, मतलब 1892 ईस्वी में मुबारक अज़ीम आबादी के ये टीचर बने। और जब तक इनकी मौत नहीं हो गई, मृत्यु नहीं हो गई, 1905 तक जो है ना दाग दहलवी मुबारक अज़ीम आबादी के टीचर बने रहे। ठीक है, 1905 ईस्वी में दाग दहलवी का इंतकाल हो गया था। ठीक है, तो यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रख लीजिएगा। और फ़ारसी शायरी में इनके उस्ताद थे यानी कि टीचर थे अब्दुल हमीद परेशान, ये याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में क्वेश्चन पूछ देता है ऑब्जेक्टिव में कि बताइए उर्दू शायरी में मुबारक अज़ीम आबादी के उस्ताद का क्या नाम था, तो ऑप्शन में दिया रहेगा दाग दहलवी, या फिर इस तरह से पूछ सकता है कि फ़ारसी शायरी में मुबारक अज़ीम आबादी के उस्ताद यानी कि टीचर का क्या नाम था, तो ऑप्शन में दिया रहेगा अब्दुल हमीद परेशान, तो आप लोग इसको टिक कर दीजिएगा। तो ये चीज़ आप लोग को ध्यान में रखना है, कहीं से भी क्वेश्चन उठाकर पूछ सकता है। ठीक है, और मुबारक अज़ीम आबादी के बारे में कुछ और भी डिटेल्स आप लोग के बुक में दिया गया है कि ये कहाँ कहाँ गए थे, कौन कौन से शहर में घूमने के लिए गए थे, बहुत बहुत सारी जगह गए थे, बट अंत में मुबारक अज़ीम आबादी जो है ना वो पटना में आकर रह गए और वहीं पर एक तरह से अपना जीवन यापन के लिए पटना में ही रहने लगे हमेशा के लिए। ठीक है, और इंतकाल की बात कर ले तो मुबारक अज़ीम आबादी का इंतकाल हो गया था 12 दिसंबर 1958 ईस्वी में। और इनको ये जो है ना बहुत लंबी उम्र पाए थे। देखिए 1869 ईस्वी में इनकी पैदाइश हुई थी और 1958 ईस्वी में इनका मतलब जाकर इनकी मौत हो गई। तो सोचिए बहुत ही लंबी उम्र इनको मिली थी।
बहुत लंबे सालों तक ये ज़िंदा रहे थे, तकरीबन 90 बरस तक, 90 साल तक ये ज़िंदा रहे थे मुबारक अज़ीमाबादी। और 90 बरस में से यानी कि 90 साल में से 70 साल तक इन्होंने शेर व शायरी मतलब की, मतलब इन 90 सालों में से 70 सालों तक ये अपनी ज़िंदगी गुजार दी है शेर व शायरी करने में। ठीक, तो ये हो गया मुबारक अज़ीमाबादी के बारे में कुछ डिटेल्स जो आप लोगों को याद रखना है। अब चलिए मैं आप लोगों को गज़ल को समझाती हूँ कि आखिर गज़ल किसे कहते हैं, क्या है गज़ल, और उसके बाद से ये जो गज़ल आप लोगों को पढ़ना है मुबारक अज़ीमाबादी की, इसके भी प्रत्येक लाइन को पढ़कर उसका मतलब समझाती हूँ। ठीक, तो पहले ले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीन शॉट। अब चलिए हम लोग समझते हैं कि गज़ल किसे कहते हैं। देखिए, गज़ल का मतलब होता है औरतों से बातें करना या फिर औरतों की बातें करना। यानी कि गज़ल शेर व शायरी के अंदाज़ में ही लिखी जाती है। जिस तरह शेर व शायरी लिखी जाती है, नज़्म यानी कि कविता लिखी जाती है, इन the same way शेर व शायरी के अंदाज़ में ही गज़ल को लिखा जाता है। बट वो उसको ऐसे लिखा जाता है कि लगता है कि औरतों से बातें की गई है या फिर औरतों के बारे में लिखा गया है, ठीक है ना, ऐसे लिखा जाता है उसको, उसी को कहते हैं गज़ल। लेकिन ये आज से कई साल पहले माना जाता था कि गज़ल का मतलब होता है औरतों से बातें करना या फिर औरतों की बातें करना, जिसमें सिर्फ औरतों की बातें की गई हो शेर व शायरी के अंदाज़ में लिखकर, तो उसी को कहते हैं गज़ल। ये जो मानना था आज से कई साल पहले माना जाता था, लेकिन अब गज़ल का मीनिंग बदल चुका है। गज़ल में अब ढेर सारे मौजू, टॉपिक आकर जुड़ गए हैं। सियासी, समाजी, तारीख़ी, इश्किया, हर तरह के मौजू, हर तरह के टॉपिक आकर गज़ल में जुड़ चुके हैं। अब गज़ल का मतलब होता है अपने जज्बातों को ज़ाहिर करना, यानी कि आपके अंदर जो भी जज्बात हैं, जो भी आपके अंदर फीलिंग है, जो भी आप महसूस कर रहे हैं, आप अपने जज्बातों को ज़ाहिर कर दीजिए शेर व शायरी के अंदाज़ में लिखकर। अब आपका जज्बात सियासी भी हो सकता है, समाजी भी हो सकता है, तारीख़ी, इश्किया, किसी भी टॉपिक से रिलेटेड हो सकता है। तो क्या शेर व शायरी के अंदाज़ में आप अपने जज्बातों को किसी भी तरह लिख देंगे तो वो गज़ल कहलाएगा? नहीं। अब गज़ल में भी कुछ कायदा कानून होता है। गज़ल के कायदा कानून को फॉलो करते हुए जब आप लिखेंगे ना शेर व शायरी के अंदाज़ में, तब उसको बोला जाएगा कि हाँ ये गज़ल है। तो कौन कौन से, मतलब गज़ल में क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए कि वो गज़ल कहलाएगा, अब चलिए हम लोग समझते हैं। देखिए, उसको समझने से पहले आप लोगों को समझना होगा कि मिसरा और शेर किसे कहते हैं। तो देखिए, मैं यहाँ पर एक गज़ल लिख दी हूँ जो कि आप लोग को चैप्टर नंबर 27 में गज़ल पढ़ना है मुबारक अज़ीमाबादी की, वही वाला गज़ल लिख दी हूँ। इतना ही छोटा है गज़ल, जिसके हर एक लाइन का पढ़कर उसका मतलब मैं आप लोग को समझाऊंगी, बस इतना ही छोटा है। ठीक, तो पहले इसी को एग्जाम्पल लेकर आप लोग समझिए कि गज़ल में क्या क्या चीज़ें ज़रूरी होती है और रदीफ़, काफ़िया, मिसरा, शेर वगैरह किसे कहते हैं। यहाँ पर सबसे पहले समझ लीजिए, फिर मैं आप लोग को पढ़कर हर एक लाइन का मतलब समझाऊँगी। तो समझिए पहले यहाँ पर इस gajal का पहला लाइन पढ़िए। सातें गुजरी जो गफलत में समझ ले खो गई, फिर के आने की नहीं नादा घड़िया जो गई। तो यहाँ पर जो पहला लाइन है, यहाँ पर ज़रा गौर कीजिए, पहले लाइन को दो भागों में बांट दिया गया है, दो सेंटेंस में बांट दिया गया है। पहला जो जुमला है, पहला सेंटेंस, वो मेरे राइट हैंड यानी कि दाएं हाथ की तरफ, और जो दूसरा जुमला है, दूसरा सेंटेंस, वो मेरे लेफ्ट हैंड यानी कि बाएं हाथ की तरफ है। तो ये जो पहले लाइन को दो भागों में बांट दिया गया है, इसी को कहते हैं हम लोग मिसरा। तो ये हो गया आप लोगों का पहला मिसरा, ठीक है, जो कि मेरे दाएं हाथ की तरफ है, और ये हो गया आप लोगों का दूसरा मिसरा जो कि मेरे बाएं हाथ की तरफ है। ठीक है, तो एक लाइन में दो मिसरा है, उसी तरह दूसरे लाइन में भी दो मिसरा है, एक ये एक ये। उसी तरह तीसरे लाइन में भी दो मिसरा है, चौथे लाइन में भी दो मिसरा है। एक ऊपर नीचे कर कर लिख दी हूँ। अगर इस पहले मिसरे को यहाँ पर रख दूँ और दूसरे वाले मिसरे को यहाँ पर रख दूँ तो बिल्कुल इसी तरह ये भी दिखने लगेगा, बट ये लास्ट लाइन है ना, इसीलिए इसको ऊपर नीचे कर कर लिखा गया है। ठीक है, तो यहाँ पर एक चीज़ ध्यान दीजिए कि gajal के प्रत्येक लाइन में दो मिसरा होता है, जैसे कि हर एक लाइन में है। ठीक है, क्या कहते हैं, ये हो गया आप लोग का पहले लाइन का पहला मिसरा और पहले लाइन का दूसरा मिसरा। ये है दूसरा लाइन, दूसरा लाइन का पहला मिसरा ये है और दूसरे लाइन का दूसरा मिसरा ये है। ठीक, ये चीज़ आप लोगों को ध्यान में रखना है। अब यहाँ पर समझिए शेर किसे कहते हैं। दो मिसरे मिलकर शेर बनाते हैं। तो यहाँ पर पहले लाइन में दो मिसरे है ना, तो इस पहले लाइन को बोला जाएगा पहला शेर। ठीक है, क्या बोला जाएगा, पहला शेर। तो ये हो गया आप लोगों का पहला शेर। ठीक, ख़त्म बात। उसी तरह इसमें दूसरा शेर ये है, तीसरा ये है, चौथा ये है, यानी कि इसमें टोटल कितने शेर हैं, तो 4 शेर हैं। और उसके बाद से टोटल कितने मिसरे हैं आप हमें बताइए। तो पहले लाइन में दो मिसरा, इसमें भी दो, दो दो चार, छः और 8, यानी कि टोटल इसमें 8 मिसरे हैं और 4 शेर हैं। ठीक, यहाँ तक तो कोई कंफ्यूजन नहीं है। अब आगे बढ़िए, अब समझिए कि रदीफ़ और काफ़िया किसे कहते हैं। इसको समझने के लिए आप लोगों को पढ़ना पड़ेगा। सातें गुजरी जो गफलत में समझ लो खो गई, लास्ट में क्या आ रहा है, गई। और इसको भी पढ़िए, फिर के आने की नहीं नादा घड़िया जो गई, इसके भी लास्ट में क्या आ रहा है, गई। यानी कि दोनों सेंटेंस, दोनों जुमले के लास्ट में गई और गई आ रहा है, सेम सेम प्रोनाउंस हो रहा है और उसके बाद से सेम सेम क्या है, लफ्ज़ है ये। तो इसी को बोला जाता है रदीफ़। क्या कहते हैं, रदीफ़। इस तरह लिखा जाता है रदीफ़। ठीक, तो gajal का जो पहला वाला शेर होता है, देख रहे हैं पहला वाला शेर, ये पूरा लाइन को क्या कहते हैं, शेर। तो ये पहला शेर है ना पूरा, तो पहला वाला शेर के जो दोनों मिसरे का लास्ट लफ्ज़ होता है, दोनों मिसरे का जो लास्ट लफ्ज़ वो बिल्कुल सेम होता है, उसी को कहते हैं हम लोग रदीफ़। ठीक, अब दूसरा मिसरा पढ़िए, सॉरी दूसरा शेर पढ़िए। क्या कहें क्या क्या किया तेरी निगाहों ने सुलूक, दिल में आई दिल में ठहरी दिल में कांटे बो गई। इसके भी लास्ट में क्या रहे, गई। अब देखिए पहले शेर के दोनों मिसरे में आप लोगों को रदीफ़ देखने को मिलेगा। दोनों मिसरे में आप लोगों को रदीफ़ देखने को मिल रहा है, गई और गई, दोनों मिसरे में गई गई सेम मिल रहा है ना। लेकिन अब यहाँ पर दूसरा शेर के पहले मिसरे में आप लोगों को यहाँ पर गई नहीं मिलेगा, दूसरे शेर के सिर्फ दूसरे मिसरे में, लास्ट वाले मिसरे में ही गई मिलेगा। देखिए यहाँ पर गई मिला है, बो गई, ठीक। तीसरा पढ़िए, घर शबे वादा मेरा मातम सरा से कम न था, तुम ना आए हसरतें आ आके मुझको रो गई। देखिए इसके भी लास्ट में क्या है, गई। यहाँ पर अब आप लोगों को नहीं देखने को मिलेगा गई, सिर्फ आप लोगों को इस गज़ल के पहले शेर में, पहले शेर के दोनों मिसरे में गई गई देखने को मिलेगा। उसके बाद से दूसरे शेर के सिर्फ दूसरे वाले मिसरे में गई देखने को मिलेगा, तीसरे शेर के सिर्फ दूसरे वाले मिसरे में गई देखने को मिलेगा। उसी तरह जो लास्ट वाला शेर होता है ना, चौथे या फिर लास्ट वाले शेर के दूसरे मिसरे में आप लोग को गई देखने को मिलेगा। तो I think आप लोग को समझ में आ गया होगा कि रदीफ़ किसे कहते हैं। फिर से एक बार समझिए, गज़ल के पहले शेर के दोनों मिसरे के लास्ट वाला जो लफ्ज़ होता है ना, बिल्कुल समान होता है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं गई और गई, प्रोनाउंसिएशन भी सेम है और एकदम बिल्कुल समान लफ्ज़ है, तो इसी को कहते हैं रदीफ़। दूसरे शेर के जो दूसरा मिसरा है उसके लास्ट में आप लोगों को रदीफ़ देखने को मिलेगा। तो देखिए यहाँ पर गई लिखा है, ठीक है। तीसरे शेर के दूसरे वाले मिसरे में गई, चौथे शेर के दूसरे वाले मिसरे में गई, ठीक है ना। तो इसी को कहते हैं रदीफ़। लास्ट वाला लफ्ज़ जो है वो सेम होना चाहिए, प्रोनाउंसिएशन भी सेम होना चाहिए। अब समझिए कि काफ़िया किसे कहते हैं। काफ़िया देखिए इसको ऐसे लिखा जाता है काफ़िया को। अब समझिए कि काफ़िया किसे कहते हैं। रदीफ़ तो समझ गए, अब रदीफ़ से ठीक पहले आइए। मान लीजिए इसमें ये रदीफ़ है, गई क्या है, रदीफ़ है। अब गई से ठीक पहले एक कदम पीछे जाइए, क्या है, रदीफ़ के पहले खो है, खो है ना, रदीफ़ के पहले क्या है, खो। इसके भी रदीफ़ के पहले देखिए, गई के पहले, यानी ये जो गई रदीफ़ है इसके पहले क्या है, जो, ठीक है, यानी कि खो और जो, खो जो, सेम प्रोनाउंस हो रहा है कि नहीं, प्रोनाउंसिएशन सेम है कि नहीं, भले ही लफ्ज़ अलग अलग है, खो है और ये जो है, लेकिन प्रोनाउंसिएशन सेम है ना, उच्चारण, ठीक है ना। तो इसी को बोलते हैं काफिया। रदीफ़ के पहले वाला जो लफ्ज़ होता है वो प्रोनाउंसिएशन में सेम होना चाहिए, समान होना चाहिए, उसी को कहते हैं काफिया। तो रदीफ़ के पहले खो है, यहाँ पर भी रदीफ़ के पहले जो है, यानी कि प्रोनाउंसिएशन दोनों का क्या है, सेम है, तो इसी को कहते हैं काफिया। उसी तरह दूसरे शेर में देखिए, दूसरे शेर के पहले लाइन में, पहला मिसरा में तो नहीं देखने को मिलेगा, लास्ट वाला मिसरा में देखने को मिलेगा। तो देखिए ये है आप लोग का रदीफ़, और ठीक इसके एक कदम पीछे जाइए, क्या हो गया, बो है, यानी कि खो जो, और इसी के प्रोनाउंसिएशन में है बो, खो जो बो, ठीक है। देखिए प्रोनाउंसिएशन सेम है, तो ये क्या हो गया आप लोग का काफिया हो गया। यहाँ पर भी रदीफ़ है, इसके ठीक पहले देखिए रो है, बो और रो, खो जो बो रो, दोनों मतलब सबका प्रोनाउंसिएशन सेम हो रहा है, तो ये क्या हो गया आप लोग का काफिया। उसी तरह यहाँ पर रदीफ़ के पहले जाइए ठीक, तो हो है, बो रो हो, यानी कि सेम प्रोनाउंसिएशन हो रहा है, उच्चारण सेम हो रहा है, तो इसको भी क्या बोलेंगे, काफिया। तो I think आप लोगों को समझ में आया होगा कि रदीफ़ और काफिया किसे कहते हैं। अब अपने जज्बातों को जाहिर कीजिए, शेर और शायरी के अंदाज में लिखिए और उसमें रदीफ़ और काफिया होना चाहिए। लास्ट वाला जो लफ्ज़ है वो सेम सेम होना चाहिए। इस तरह करके अगर लिखेंगे तब उसको गज़ल कहा जाएगा। ठीक है, तो ये होता है गज़ल। अब चलिए मैं आप लोगों को ये जो चैप्टर नंबर 27 का गज़ल आप लोगों को पढ़ना है, इसके हर एक लाइन को पढ़कर उसका मतलब समझा देती हूँ। पहला लाइन तो मैं आप लोगों को कितना बार पढ़ी, सातें गुजरी जो गफलत में समझ ले खो गए, फिर क्या आने के नादा घड़ियाँ जो गई। इसका मतलब क्या हुआ अब मैं आप लोग को समझाती हूँ। देखिए, सातें यानी कि वक्त, समय, जो वक्त गुजर गई है, जो समय चला गया है, बीत गया है, चाहे वो जानबूझकर आप बिताए हो या फिर अनजाने में जो समय चला गया, समझ लीजिए वो खो गया समय, वो समय बीत गया, गुजर गया, अब दोबारा वापस नहीं आएगा। फिर के आने की नहीं नादा घड़ियाँ जो गई, यानी कि अगर आप चाहते हैं जो समय बीत गया है वो वापस समय आ जाए तो ऐसा कभी नहीं होगा। जो समय बीत गया सो बीत गया, अब दोबारा वो आने वाला नहीं है। क्या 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 कहे, क्या क्या किया तेरी निगाहों ने सुलूक, दिल में आई दिल में ठहरी, दिल में कांटे बो गई। तो यहाँ पर इसका मतलब ये हुआ कि क्या कहें, मुबारक अज़ीमाबादी बोल रहे हैं, क्या कहें, जो समय बीत गया वो तो आ नहीं सकता, लेकिन क्या कहें, क्या क्या तेरी निगाहों ने मेरे साथ सुलूक किया है, तेरे चेहरे मेरे दिल पर छप गई है और दिल में आई, तेरी जो चेहरे हैं, तेरी जो निगाहें हैं, तेरी जो यादें हैं, वो मेरे दिल में आई, दिल में ठहरी और दिल में कांटे बोकर चली गई। मतलब ये किसी औरत को बोल रहे हैं मुबारक अज़ीमाबादी। ठीक है, आगे बढ़िए। घर शबे वादा मेरा मातम सरा से कम न था, तुम ना आए हसरतें आ के मुझको रो गई। इसका मतलब ये हुआ कि तुम वादा की थी, मुबारक अज़ीमाबादी बोल रहे हैं कि तुम वादा की थी कि तुम मेरे घर आओगी शाम को, तुम तो नहीं आई, लेकिन तुम्हारी हसरतें, तुम्हारी यादें, तुम्हारे चेहरे मेरे दिल में आकर मुझको रुला कर चली गई। और उस वक्त मेरा जो घर था वो कोई मातम सरा से कम नहीं था। मतलब तुम नहीं आई उसी के गम में डूबे हुए थे हम, तुम तो नहीं आई, तुम्हारी यादें, तुम्हारी हसरतें, तुम्हारी चेहरे मेरे घर आकर मतलब मुझको रुला कर चली गई। ऐसा लग रहा हो कि मेरे घर में मातम हो रहा हो। ठीक, आगे बढ़िए। सोज़ दिल से अश्क आंखों में तवे की बूंद है और वह यूँ ताना जन सावन की झड़िया हो गई। यहाँ पर बोला जा रहा है, मुबारक अज़ीमाबादी कह रहे हैं कि तुम तो वादा की थी आने की, तुम आई नहीं, लेकिन तुम्हारी यादें, तुम्हारी हसरतें आ आके मुझको रुला गई। और यही वजह है कि मेरा जो दिल है वो तवे की तरह गर्म हो गया था और मेरा दिल गर्म होने की वजह से मेरे आँख से जो अश्क यानी कि आंसू निकल रही थी, मेरे आँख से जो अश्क निकल रही थी वो भी गर्म हो गई थी, मतलब तवे की बूंद की तरह गर्म हो गई थी। मेरे दिल की गर्मी की वजह से मेरे आँख की आंसू जो निकल रही थी वो भी गर्म हो गई थी और वह यूँ ताना जन सावन की झड़िया हो गई, यानी कि वो जो मेरे अंदर आँख से आंसू निकल रही थी वो भी मुझको ताना दे रही थी, ताना मार रही थी और ताना मारने की वजह से मेरे अंदर से और भी ज़्यादा आंसू निकल रहा था।
क्या बताएं। और ऐसा लग रहा था कि सावन की झड़िया हो गई है, यानी कि सावन की बरसात हो रही है, बारिश हो रही है। मेरे अंदर से लगातार आंसू निकलते ही जा रहा था। ठीक, तो यहीं पर होता है, ये लास्ट लाइन है, यहीं पर होता है आप लोगों का ये गज़ल कंप्लीट। बहुत ही अच्छे तरीके से लिखा है मुबारक अज़ीमाबादी। ठीक, तो कोई भी कंफ्यूजन हो इससे रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई, अगर समझ में आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और उसके बाद से आप लोग को सबसे ज़्यादा शेयर करना है अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कीजिए। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटी वगैरह दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लीजिएगा, ताकि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। ठीक, तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।